हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका SbG Channel में। तो दोस्तों आज हम डिस्कस करेंगे RDVV University के एनरोलमेंट फॉर्म के बारे में। जी हाँ दोस्तों, RDVV का मतलब होता है दोस्तों रानी दुर्गावती विश्वविद्यालय, जो कि हमारी जबलपुर में स्थित है। और इसी के हम एनरोलमेंट फॉर्म के बारे में डिस्कस करेंगे कि हमारा जो एनरोलमेंट नंबर होता है, हिंदी में ऐसे ही कहते हैं दोस्तों नामांकन नंबर होता है, वो कब और कहाँ से मिलेगा, कैसे मिलेगा, या इसके बारे में पूरी जानकारी मैं आपको बताने वाला हूँ। ऑनलाइन मिलेगा या कॉलेज से मिलेगा एनरोलमेंट नंबर, सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो के माध्यम से बताऊंगा। तो RDVV University के जो भी स्टूडेंट है वो वीडियो को पूरा देखें, जिससे आपको अच्छे से समझ में आए मैं आपकी पूरी प्रोसेस बताने वाला हूँ। तो दोस्तों अगर आपने अभी एनरोलमेंट फॉर्म अपना अप्लाई कर दिया है और आपको ये नहीं पता कि हमारा जो एनरोलमेंट नंबर जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है, अगर आपका एनरोलमेंट नंबर जनरेट हो गया है तो वो कहाँ से चेक करना है, कैसे चेक करना है, मैं आपको बता देता हूँ। तो एनरोलमेंट नंबर हमारा जो होता है दोस्तों वो ऑनलाइन जनरेट होता है। कैसे जनरेट होता है? ऑनलाइन जनरेट होता है। तो ऑनलाइन चेक करना होता है हमको अपना नामांकन नंबर। तो ऑनलाइन चेक करने के लिए इसकी जो ऑफिशियल वेबसाइट होती है, RDVV University की जो ऑफिशियल वेबसाइट है, उस ऑफिशियल वेबसाइट पर हमको आना होगा। तो चलिए दोस्तों मैं आपको पूरी प्रोसेस बता देता हूँ। चलिए दोस्तों पहले हम RDVV University की ऑफिशियल वेबसाइट पर चलते हैं। तो दोस्तों इस वेबसाइट पर आना है तो वेबसाइट पर आने के लिए हमको गूगल पर आना होगा। गूगल पर आने के बाद में आपको सर्च करना है RDVV University MP online. तो इसके बाद में फर्स्ट नंबर पर ही लिंक आ जाएगा RDVV University। तो इस लिंक पर आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही हम इस पर क्लिक करेंगे हमारे सामने एक नया इंटरफेस आने लगेगा। तब तक दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए और दोस्तों के साथ में शेयर कर दीजिए। कोई भी डाउट होता है कमेंट करना। और दोस्तों छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आपने इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं किया है तो इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर लीजिए। जो भी आपके डाउट होते हैं इंस्टाग्राम पर डीएम के द्वारा पूछ सकते हैं। तो इंस्टाग्राम का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, जो भी आपके डाउट है मैसेज द्वारा पूछ सकते हैं। तो ज़्यादा से ज़्यादा इंस्टाग्राम पर फॉलो कर लेना है। तो दोस्तों इसके बाद में हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अवेलेबल सर्विसेज दिखाई देंगे और अवेलेबल सर्विसेज में आपको फर्स्ट नंबर पर ही एक सर्विस दिखाई देगी जिसका नाम है एनरोलमेंट फॉर्म रेगुलर मई 2020। तो आपको इस सर्विस के जस्ट नीचे कुछ लिंक्स दिखाई देंगे। इन लिंक्स में आपको क्लिक करना है सबसे नीचे वाली लिंक पर। सबसे नीचे कौन सी लिंक दी गई है मैं आपको बता देता हूँ, पे अनपेड वाली। कौन सी लिंक आपको सर्च करना है, जैसा कि मैं हाईलाइट करके आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ, pay unpaid view receipt enrolment status. तो इस लिंक के माध्यम से अगर आपने फॉर्म को अप्लाई कर दिया है और फॉर्म अप्लाई करने के बाद में अपना स्टेटस चेक करना है तो स्टेटस हम इसी लिंक से चेक करेंगे, यानी कि इसी लिंक से हम चेक करेंगे हमारा नंबर जनरेट हुआ है या नहीं हुआ है। अगर आपने फॉर्म अप्लाई नहीं किया तो इस लिंक से फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा किस तरह से हमको फॉर्म अप्लाई करना है, पूरी वीडियो बना चुका हूँ। तो स्टेटस चेक करने के लिए हमको इस लिंक पर क्लिक करना है। तो चलिए दोस्तों यहाँ से इस लिंक पर क्लिक करते हैं और जैसे ही हम इस लिंक पर क्लिक करेंगे हमारे सामने नया इंटरफेस आने लगेगा।
तो दोस्तों इसके बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर डालना है। इसके बाद में आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ डालनी है। उसके बाद जो कैप्चा कोड दिया गया है वो कैप्चा कोड डालना है, वो सर्च कर देना है। अब दोस्तों बात आती है यहाँ पर एप्लीकेशन नंबर कौन सा डालना है। तो दोस्तों आपको एप्लीकेशन नंबर वो वाला डालना है जो आपने फॉर्म को अप्लाई किया था। जब आपने अपना एनरोलमेंट फॉर्म अप्लाई किया था तो एनरोलमेंट फॉर्म को अप्लाई करने के बाद में आपको एक एप्लीकेशन नंबर जनरेट किया गया था, तो उसी एप्लीकेशन नंबर को यहाँ पर आपको डालना है। चलिए दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ कौन सा एप्लीकेशन नंबर होता है। तो दोस्तों आपको application number, date of birth और सर्च करने के बाद हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाता है। ओके, यहाँ पर आपको अपना एप्लीकेशन नंबर कौन सा डालना है वो मैं आपको बता देता हूँ। देखिए दोस्तों इस तरह का आपका एक एप्लीकेशन नंबर होता है, वो आपको एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर डालना होता है। ओके, अब दोस्तों एप्लीकेशन नंबर हमने डाल दिया तो, और एप्लीकेशन नंबर डालने के बाद में हमारे सामने इस तरह का इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर आपको सभी चीज़ें दिखाई देंगी, लेकिन हमारा जो मेन मकसद है वो है हमारा स्टेटस चेक करने का। तो स्टेटस चेक करने के लिए आपको यहाँ पर एप्लीकेशन स्टेटस दिखाई देगा। क्या दिखाई देगा? Application status. इस एप्लीकेशन स्टेटस में हमको क्या करना है दोस्तों, इस एप्लीकेशन स्टेटस में लिखा गया है कि application is approved by college, यानी कि आपका जो एप्लीकेशन है, जो फॉर्म है वो अप्रूव कर दिया गया है कॉलेज के द्वारा, बट लेकिन pending for approval by university, लेकिन यूनिवर्सिटी के द्वारा इसको अप्रूव नहीं किया गया। आपके कॉलेज, जिस कॉलेज में आपने एडमिशन लिया है वहाँ से हो गया है अप्रूव, लेकिन जो यूनिवर्सिटी है आपकी RDVV university, वहाँ से अप्रूव नहीं किया गया है। अब यूनिवर्सिटी से अप्रूव होने में समथिंग समथिंग पंद्रह दिन लग जाते हैं, हम कह सकते हैं दस से पंद्रह दिन, दस से पंद्रह दिन का टाइम लग जाता है इसको अप्रूव होने में यूनिवर्सिटी से। या आपके जब एग्ज़ाम फॉर्म आते हैं, जब भी आपके एग्ज़ाम फॉर्म आएंगे फर्स्ट ईयर के, जी हाँ दोस्तों, जब आपके फर्स्ट ईयर के एग्ज़ाम फॉर्म आएंगे उसके पाँच से दस दिन पहले आपका एनरोलमेंट नंबर होगा वो जनरेट कर दिया जाएगा। अभी आपका एनरोलमेंट नंबर जनरेट नहीं किया गया है। और दोस्तों जब आपका एनरोलमेंट नंबर जनरेट हो जाएगा तो यहाँ पर जो लिखा है application is approved by college but pending by pending for approval by university, ये यहाँ से हट जाएगा और इसकी जगह पर क्या लिखकर आ जाएगा, ग्रीन कलर में ही इसकी जगह पर लिखकर आ जाएगा your enrol is, और जो भी आपका नंबर होगा वो नंबर यहाँ पर लिख कर आ जाएगा, E A X Y Z, जो भी आपका नंबर होता है वो यहाँ पर लिख कर आ जाएगा। और एप्लीकेशन is pending लिखा गया है उसको हटा दिया जाएगा और वहाँ पर लिख कर आ जाएगा your enrol is, वो जो भी आपका नंबर होगा वो आपको दिखाई देगा। तो जो आपका नंबर होगा वो ही आपको यहाँ पर वही आपका एनरोलमेंट नंबर होता है। तो दोस्तों उम्मीद कर रहा हूँ सारी जानकारी समझ में आ गई होगी। अच्छे से बता दिया है मैंने कि किस तरह से आपको अपना एनरोलमेंट नंबर चेक करना है। अभी इनका, इन कैंडिडेट का है एनरोलमेंट नंबर जनरेट नहीं किया गया है। ओके, जब भी जनरेट होगा यहाँ पर आपको दिखाई दे जाएगा, जिस तरह से एप्लीकेशन नंबर लिखा है उसी तरह से आपका नामांकन नंबर भी जनरेट होकर यहाँ पर शो करेगा। सारी जानकारी समझ में आ गई होगी, कोई भी डाउट हो कमेंट करें। तो दोस्तों वीडियो को यहीं पर करते हैं समाप्त, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए।